तो मित्रों क्या हाल चाल। अरे यार आप हमेशा Haste Rha Karo. जैसा कि आप देख रहे हैं कि आजकल मुजरे का ज़माना है, यानी कि रेड लाइट हो रखी थी, मुन्नी को सब्र नहीं था। मुन्नी वहां पर देखो देखो कैसे लेट कर दे दनादन करने लगी। मुझे तो यही समझ में नहीं आता कि आजकल लोगों की शर्म आखिर कहाँ जा रही है। डांस ये कर रही है लेकिन शर्म साला हमको आ रही है। <laughs> चलो कोई बात नहीं, ऐसी हरकत हम लोग बर्दाश्त कर लेंगे। मुन्नी ने किसी को भी कुछ भी नहीं बोला। लेकिन यहाँ पर देखो इस बड़वी मुन्नी की तरफ ट्रेन से निकलते सारी कैसे लोगों के साथ टकरा रही है। अबे भाई मार एक लाफा इसके <laughs> इसके मुंह पर दो चार लफेड़े मारे, तभी इसको अक्कल आएगी। और जानबूझकर लोगों के सामने उछल रही है। ये डांस नहीं है दोस्तों, डांस के रूप में पागलपन है, पागलपन। इनको दोस्तों जल्दी से पागल खाने में भर्ती करवा देना चाहिए। एक तो पता नहीं है प्रशासन वाले कहाँ मर गए हैं। प्लेटफॉर्म पर मुन्नी दे दनादन नाच रही है लेकिन कोई भी इसको नहीं रोक रहा। इधर देखो दोस्तों, इधर इस आंटी की तरफ ये तो अपना नंबर दे रही है, यानी कि मोबाइल नंबर लिखवा रही है। जल्दी से लिख लो दोस्तों आप भी।
इंस्टाग्राम में बहुत लोग हैं जो मेरा नंबर लेना चाहते हैं, तो उनके लिए है मेरा नंबर लिख लीजिए, बयासी चौंतीस छियासी पचासी अट्ठासी। Thank you. Number लेके कॉल करके बताइएगा।
अरे अरे दोस्तों लिख लिया ना अपने नंबर, लिख तो लिया है लेकिन लगाना मत क्योंकि घंटा नहीं लगने वाला। ये आंटी बहुत ही चालाक है, अपना नंबर नहीं दिया, बिल्कुल यार उल्टे सीधे नंबर दे रही है। खैर यहाँ पर देखो दोस्तों, आपने नागिन डांस तो बहुत देखा होगा, लेकिन ये तो अजगर डांस है, अजगर डांस। <laughs> जिंदा अजगर नाच रहा है। अरे सपेरे भाग जा यहाँ से, जिंदा निकल जाएगा तुमको, लेकिन ऐसे ही तुम्हें नहीं निकलेगा। पहले तुम्हें जकड़ेगा, तुम्हें मारेगा, फिर निकलेगा। सफ़ेद सांप है तो, अरे सांप कहेगा मतलब कि अजगर है, अजगर। <laughs> खैर दोस्तों, अगर आपके सामने ऐसा अजगर नाच रहा हो तो आप भाग जाओगे कि नहीं, नीचे कमेंट करके बताओ। इस सपेरे को भी मारना पड़ेगा, इतना खतरनाक अजगर देखकर ये बिल्कुल भी नहीं कांपा, इसकी रूह बिल्कुल भी नहीं कांपी। भाई साहब बिल्कुल दे दनादन लगे हुए हैं। खैर दोस्तों छोड़े इन सबको, इधर देखो इधर ये मुन्ना इस मुन्नी को यानी कि नाचने वाली मुन्नी को दस रुपए के नोट में नंबर लिखकर दे रहा है कि मुन्नी घर जाकर कॉल करना, बिल्कुल प्यार भरी बातें करेंगे, सोना मोना वाली बातें करेंगे। अरे मुन्ने भले ही तुमने नंबर दे दिया है लेकिन वो घंटा तुम्हें फ़ोन नहीं करेगी। पता नहीं उसको तो <laughs> दिन में कितने लोग नंबर देते होंगे। तुम्हारे दस रुपये भी गए, फ़ोन फिर भी नहीं आएगा। अगर यारो आपने भी ऐसे किसी को कभी नंबर दिया है तो यार नीचे कमेंट करके बता देना, है ना, है ना। यहाँ पर देखो दोस्तों, इस वीडियो को देखकर आपकी रूह कांप उठेगी। यानी कि एक बंदा था, उसकी माताजी ने छत पर गेहूं सुखाने के लिए डाल दिया और जब शाम को आंटी गेहूं लेने आई छत के ऊपर, यार वहां पर गेहूं का एक दाना भी नहीं था।
तभी आंटी ने बोला कि आए आए कहाँ गया मेरा गेहूं, कहीं पड़ोसी तो चुरा कर नहीं ले गए। यार वो बिल्कुल डर जाती है कि आखिर कैसे गायब हो गया। तभी आंटी ने जल्दी से अपने बेटे को बुलाया कि अरे बेटा देख ये क्या हो गया। बेटे ने खोल लिया सीसीटीवी कैमरा, यानी कि देखने लगा कि आखिर गेहूं को हो क्या गया है। यार उसके <laughs> रोंगटे खड़े हो गए। असल में यार गेहूं को कबूतर उठाकर ले गए। देखते ही देखते इतने ज़्यादा कबूतर इकट्ठे हो गए कि कबूतरों ने दे नदन कर डाली और यार बिल्कुल दस किलो कणक उठाकर ले गए। कैसे कैसे कबूतर <laughs> यार पूरी दस की दस किलो गेहूं उठाकर ले गए एक एक करके। साला कबूतर भी कितने हरामी थे, एक दाना तक नहीं छोड़ा। खैर मित्रों, आपने सुना ही होगा कि दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम। फॉलो करो यार सब्सक्राइब बटन को, उखाड़ फेंको डेली शाम चार पाँच बजे नई वीडियो पाने के लिए, है ना। Haste Rha Karo.